Penalties on property dealer by RERA, यानी रेरा अथॉरिटी के द्वारा property dealer या property agent के ऊपर क्या-क्या पेनाल्टीज लगाई जा सकती हैं वो हम इस वीडियो में देखेंगे। CCEA Civil Construction and Engineering Academy में आपका स्वागत है। ये हमारा रेरा के ऊपर सीरीज चल रही है जिसमें हम रेरा के विभिन्न प्रावधानों के बारे में आपको बता रहे हैं। आप इस चैनल में बने रहिए। सेक्शन 62 यानी सेक्शन 62 ऑफ द RERA Act क्या बोलता है? Penalty rupees 10,000 for every day during which such default continues. और ये penalty हो जाएगी 5% तक, यानी दस हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से penalty लगेगी और 5% तक ये penalty लग सकती है। 5% किसका? 5% of the cost of the transaction जो किया है उसका। For who fails to comply with, यानी आपके आदेशों की पालना करने में फेल हो जाए या कॉन्ट्रावीन करे प्रोविजंस ऑफ सेक्शन 9 और सेक्शन 10, यानी सेक्शन 9 या सेक्शन 10 के, अ, प्रावधानों का उल्लंघन करे यदि property agent या property dealer, तो ये 5% तक की penalty लग सकती है जो दस हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से चालू रहेगी। ये रेरा अथॉरिटी के द्वारा लगाई जाती है। अब ये सेक्शन 9 और सेक्शन 10 क्या है? सेक्शन 9 बोलता है कि कोई भी property agent, कोई भी property agent किसी भी तरह का, ए, कोई भी खरीद बिक्री नहीं करवाएगा जब तक वो रेरा में रजिस्टर्ड ना हो। और सेक्शन 10 बोलता है कि उसको हर property agent को या हर property dealer को रेरा में रजिस्टर होना जरूरी है। तो आप खरीद बिक्री करवा नहीं सकते हैं, किसी डीलर की आप कैनवासिंग नहीं कर सकते हैं, उसकी खरीद बिक्री में शामिल नहीं हो सकते हैं और आपको रजिस्ट्रेशन कराना ज़रूरी है। यदि आप ये दोनों चीज़ों का या किसी एक चीज़ का उल्लंघन करते हैं तो आपके ऊपर दस हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से और 5% of the cost of the transaction के बराबर तक penalty लग सकती है रेरा अथॉरिटी के द्वारा। आशा है ये जानकारी आपको उपयोगी लगी होगी। धन्यवाद।